दोस्तो आपने एक निव यूटूब चैनल क्रिएट किया है और उसमें दो-चार वीडियो भी आपलेट कर दिया है लेकिन नहीं आपका वीव आता है नहीं आपका सब्क्राइब मिल रहा है तो दोस्तो आज का वीडियो बहुत ज़्यादा इंपोर्टन होने वाला है दोस्त मैं यूटूब स्टूडियो को इस्तेमाल करते हुए एक ऐसा सेटिंग बताऊंगा जिस सेटिंग को अगर आप कर लेते हैं तो आपका सेनल का वीडियो सार्स में आने लगेगा और वीडियो में भीव भी जादा मिलेगा और सब्क्राइब भी बारने लगेगा दोस्तों और आप देख रहा है बीना ओनलाइन टेक यूटूब चैनल चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं दोस्तों आप जब क्रोम ब्राउजर को अपन करेंगे तो आपका सामने खुलके कुछ इस टाइप का इंटरपेस आएगा अभी आपको क्या करना है ओपर में आप देख सकत आपका सामने खुलके आजाएगा यह देख सकते हैं यह बला पेज आपका सामने खुलके आजाएगा अभी आपका डाने तरप जो चैनल का लोगो देख रहा है इस लोगो का ओपर क्लिक करना है जैसे आप लोगो का ओपर क्लिक करेंगे एक पॉप आप खुलके आपका साम कर देना है जही से आप यूर चैनल पर क्लिक करेंगे अभी आपका सामने एक नया पेज कुल के आ जाएगा इस पेज में आप देख सकते हो यूटूब स्टूडियो का एक बटन है इस यूटूब स्टूडियो का जो बटन है इसका ओपर आपने क्लिक कर देना है जही से आप इसका उपर क्लिक करेंगे यह देख सकते है यह बला पेज आपका सामने खुल के आ जाएगा अभी आपको क्या करना है आप बाए तरफ नीचे देख सकते एक सेटिंग का आइकन है इस सेटिंग का आइकन पर आपने क्लिक कर देना है दोस्तो अभी से वीडियो का आप स्कीप मत करना क्यूंकि आभी जो setting में बताने वाला हूं वो आप बहुत धयान से देखना ठाकि आपका channel में आप कर ले और आपका YouTube वीडियो का view बड़े तो आभी आपको क्या करना है? चैनल पर click कर देना है जैसे आप channel पर click करेंगे तो एक page आपका समनी खुल के आ जाएगा आप देख सकते हो इसमें ओपर में आपको एक बटन मिलेगा Advanced Settings, Advanced Settings का ओपर आपने क्लिक कर देना है जैसे आप Advanced Settings का ओपर क्लिक करेंगे तो आपका सामने नीचे एक पेज खुल के आएगा इसको आप ओपर का तरोब उठाना है जैसे आप ओपर का तरोब उठाएंगे आप देख सकते हैं यहाँ पर लिखा है Advanced Channel Settings का ओपर आपने क्लिक कर देना है जैसे आप इसका ओपर क्लिक करेंगे तो यह देख सकते हो दोस्त यह बाला पेज आपका सामने खुल के आएगा अभी इस सेटिंग को आप बहुती ध्यान से देखना जो मैं बताने वाला हूँ दोस्तो शबसी ओपर में आप देख सकते हो यहाँ पर लिखा है आपका चैनल का नाम दोस्तो आपने जो भी आपका चैनल का नाम राखा है इसका ओपर आपका शो हो रहा है आपको नजोर आएगा उसके बाद channel का logo नजुराएगा ये दोनों चीज आप कभी भी चाहे sense कर सकते तो आपने इसको sense ना करने का कोशिच ज़्यादा करना उसके बाद लिखा है country country में आप जिस country से blank करते हैं उसी country का नाम यहाँ पर जोरू type करे मैं जैसे इंडिया का हूँ तो मैं इंडिया का यहाँ पर type कर देए उसके बाद channel keyword यहाँ पर मैंने channel keyword भी डाल रखा है यह मैं आगे जाके आपको बताऊंगा यहाँ पर नहीं बताऊंगा यहाँ पर आपको समुझ में नहीं आएगा उसके बाद channel को नीचे का तरफ ले जाना है यह देख सकते हो नीचे का तरफ जैसे आएंगे यहाँ पर लिखा है AdWords Account Linking यहाँ पर देख सकते हो मेरा बिना online take जो YouTube channel है यह link है AdWords से अगर आपका YouTube channel AdWords Account का साथ link नहीं है तो आभी के आभी आपका YouTube channel को AdWords Account का साथ link कराई ताकि आपका channel Google Search Engine में आने लगे उसके बाद जैसे आपका यह linking का काम हो जाए उसके बाद आपने नीचे का तरफ आना है और नीचे का तरफ आने का बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर एक save का बटन है यह save का बटन पर आपने click कर देना तो आपका यहाँ का काम खतम हो जाएगा उसके बाद क्या करना है आपने उपर में बटन ने लिखा है return to YouTube return to YouTube Studio यहाँ पर आपने click कर देना जैसे आप return to YouTube Studio को पर click करेंगे तो आप यहाँ पर पोज़ जाएंगे उसके बाद आपने ये बाए तरव पर एक basic info है, इसको भी एक बार click कर देना, जैसे आप basic info पर click करेंगे, तो आप देख सकते हो, यहाँ पर मेरा channel का बहुत सारे keyword खुल के आ गया है, आपने अगर आपका channel का keyword अभी तक नहीं डाला है, इस चीज़ को कोई भी यूटूबर आपको खुल के नहीं देखाएगा, आपका YouTube channel का related keyword यहाँ पर जरूर डाले, जैसे मेरा channel का नाम है बीना online tick, तो मैं बीना online tick डाल रखा, बीना online tick डाल रखा, उसके बाद मेरा नाम डाल रखा, यह अलाग अला capital letter में, उसके बाद small letter में मिला जुला के आप डाल दीजे, उसके बाद आप नीचे क तरफ आएगा, तो देख सकते हो, यहाँ पर मैंने लिख रहा का YouTube, YouTube मैंने क्यों लिखा, YouTube में इसलिए लिखा, मैं YouTube का related video बनाता हूँ, YouTube algorithm को यह समुझ में आएगा, मेरा channel में YouTube लिखा है, इसका मतलब मेरा channel में video भी YouTube का create क्या हुआ होगा, तो मेरा video को YouTube suggestion में जरूर आएग उसके बाद आप देख सकते हो, यहाँ पर लिखा है mobile, उसके बाद PC, computer, यह मैं क्यों लिख रहा है, यह मैं इसलिए लिख रहा है, मैं mobile का बारो में भी video create करता हूँ, computer का बारो में भी video create करता हूँ, तो यह सारे keyword को आपने, आपका जिस भी category का channel है, उस category का related, जिस type का video create कर जरूर यहाँ पर डाल दीजिए, उसके बाद नीचे का तरो आएंगे, तो देख सकते हैं यहाँ पर बहुत सारे सी जॉड लिखा है मैंने, यहाँ पर on mobile, latest video, based, बहुत सारे कुस लिखा है, यह देख सकते हो, एक एक करके मैं आपको खुल के देखा रहा हूँ, गोगोल ल चैनल में already, मैं उस वीडियो का link इस वीडियो का description में डाल दूँगा, आप उस वीडियो को जरूर देख लेना, ताकि आपको चैनल की वाड कितना डालना है, समझ में आ जाए, तो दोस्तो इसी तरह आपने अगर पुरा setting कर लेते हैं, तो आपका चाहिए, दो दिन का पु अगर आप देखना चाहते हैं, तो तुरांत मेरा चैनल को सब्क्राइब करें, और शाथ में जो गंटिया हैं उसको भी दवा दे, और इस वीडियो को like जरूर कर देना, तो दोस्तो thank you, फिर मिलेंगे next वीडियो